C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय एक। अपनी संख्याओं की जानकारी। पृष्ठ आठ। प्रयास कीजिए। संख्याओं को पढ़कर उन्हें रिक्त स्थानों में प्रसारित रूप में और उनके नाम लिखिए। Sankhya तीन शून्य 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 शून्य। Sankhya का नाम तीन लाख। प्रसारित रूप तीन गुणा एक लाख। Sankhya तीन पाँच शून्य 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 शून्य। Sankhya का नाम तीन लाख पचास हज़ार। प्रसारित रूप तीन गुणा एक लाख जमा पाँच गुणा दस हज़ार। Sankhya तीन पाँच तीन पाँच शून्य शून्य। Sankhya का नाम तीन लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ। प्रसारित रूप तीन गुणा एक लाख जमा पाँच गुना दस हज़ार जमा तीन गुणा एक हज़ार जमा पाँच गुणा सौ। Sankhya चार पाँच सात नौ दो आठ। Sankhya का नाम डैश। प्रसारित रूप डैश। Sankhya चार शून्य सात नौ दो आठ। Sankhya का नाम डैश। प्रसारित रूप डैश। Sankhya चार शून्य शून्य आठ दो नौ। Sankhya का नाम डैश। प्रसारित रूप डैश। Sankhya चार शून्य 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 दो नौ। Sankhya का नाम डैश। प्रसारित रूप डैश। एक दशमलव दो दशमलव छह। बड़ी संख्याएँ। यदि हम छह अंकों की सबसे बड़ी Sankhya में एक जोड़ें तो हमें सात अंकों की सबसे छोटी Sankhya प्राप्त होती है, जिसे दस लाख कहते हैं। छह अंकों की सबसे बड़ी Sankhya और सात अंकों की सबसे छोटी Sankhya लिखिए। सात अंकों की सबसे बड़ी Sankhya और आठ अंकों की सबसे छोटी Sankhya लिखिए। आठ अंकों की सबसे छोटी Sankhya एक करोड़ है। प्रतिरूप को पूरा कीजिए। नौ जमा एक बराबर दस, निन्यानवे जमा एक बराबर सौ, नौ सौ निन्यानवे जमा एक बराबर डैश नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे जमा एक बराबर डैश निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे जमा एक बराबर डैश नौ लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे जमा एक बराबर डैश निन्यानवे लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे जमा एक बराबर एक करोड़। याद रखिए, एक सौ बराबर दस दहाइयाँ, एक हज़ार बराबर दस सौ बराबर सौ दहाइयाँ, एक लाख बराबर सौ हज़ार बराबर हज़ार सौ, एक करोड़ बराबर सौ लाख बराबर दस हज़ार हज़ार। प्रयास कीजिए। एक, दस घटा एक क्या है? दो, सौ घटा एक क्या है? तीन, दस हज़ार घटा एक क्या है? चार, एक लाख घटा एक क्या है? पाँच, एक करोड़ घटा एक क्या है? संकेत, प्रतिरूप को पहचानिए। पृष्ठ नौ। अनेक विभिन्न स्थितियों में हमारे सम्मुख बड़ी संख्याएँ आती हैं। उदाहरणार्थ, आपकी कक्षा के बच्चों की संख्या दो अंकों की होगी, जबकि आपके स्कूल के कुल बच्चों की संख्या तीन या चार अंकों की होगी। पास के शहर में रहने वाले लोगों की संख्या और अधिक बड़ी होगी। क्या यह पाँच या छह या सात अंकों की संख्या है? क्या आप अपने राज्य में रहने वाले लोगों की संख्या के बारे में जानते हैं? इस संख्या में कितने अंक होंगे? गेहूँ से भरी एक बोरी में दानों यानी ग्रेन्स की संख्या क्या होगी? ये एक पाँच अंकों की संख्या या छह अंकों की संख्या या और बड़ी संख्या होगी? प्रयास कीजिए। एक, ऐसे पाँच उदाहरण दीजिए जहाँ गिनी जाने वाली वस्तुओं की संख्या छह अंकों की संख्या से अधिक होगी। दो, छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या से प्रारंभ करते हुए अवरोही क्रम में पिछली पाँच संख्याएँ लिखिए। तीन, आठ अंकों की सबसे छोटी संख्या से प्रारंभ करते हुए आरोही क्रम में अगली पाँच संख्याएँ लिखिए और उन्हें पढ़िए।
एक दशमलव दो दशमलव सात। बड़ी संख्याएँ पढ़ने और लिखने में एक सहायता। यहाँ दी गई संख्याओं को पढ़ने का प्रयत्न कीजिए। ए दो सात नौ चार पाँच तीन, बी पाँच शून्य तीन पाँच चार सात दो, सी एक पाँच दो सात शून्य शून्य तीन सात पाँच, डी चार शून्य तीन पाँच शून्य आठ नौ चार। क्या आपको कुछ कठिनाई हुई? आपको ऐसा करने में क्या कठिनाई हुई? कभी-कभी बड़ी संख्याओं के पढ़ने और लिखने में कुछ सूचक यानी इंडिकेटर्स लगे होते हैं। शगुफ्ता भी सूचकों का प्रयोग करती है, जो उसे बड़ी संख्याओं को पढ़ने और लिखने में सहायता करते हैं। उसके ये सूचक संख्याओं को प्रसारित रूप से लिखने में भी सहायक होते हैं। उदाहरणार्थ, वो दो पाँच सात में इकाई के स्थान, दहाई के स्थान और सौ के स्थान पर अंकों को ज्ञात करके उन्हें सारणी में ओ, टी और एच के नीचे इस प्रकार से लिखती है। एच दो, टी पाँच, ओ सात। प्रसारित रूप दो गुणा सौ जमा पाँच गुणा दस जमा सात गुणा एक। इसी प्रकार दो नौ शून्य दो के लिए वो प्राप्त करती है टी एच दो, एच नौ, टी शून्य, ओ दो। प्रसारित रूप दो गुणा हज़ार जमा नौ गुणा सौ जमा शून्य गुणा दस जमा दो गुणा एक। वो इस अवधारणा को लाखों तक की संख्याओं के लिए लागू करती है, जैसा कि यहाँ दी गई सारणी में देख सकते हैं। हम इन्हें शगुफ्ता के खाने या बॉक्स यानी बॉक्सेस कहेंगे। ध्यान से रिक्त स्थानों पर छूटी हुई प्रविष्टियों को भरिए। पृष्ठ दस। संख्या सात तीन चार पाँच चार तीन। टी एल ए रिक्त एल ए सात टी टी एच तीन टी एच चार एच पाँच टी चार ओ तीन। संख्या नाम सात लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ तैंतालीस। प्रसारित रूप डैश। संख्या तीन दो सात पाँच आठ दो नौ।
टी एल ए तीन, एल ए दो, टी टी एच सात, टी एच पाँच, एच आठ, टी दो, ओ नौ। Sankhya नाम डैश। प्रसारित रूप तीन गुणा दस लाख जमा दो गुणा एक लाख जमा सात गुणा दस हज़ार जमा पाँच गुणा हज़ार जमा आठ गुणा सौ जमा दो गुणा दस जमा नौ गुणा एक। इसी प्रकार हम करोड़ों तक की संख्याओं को सम्मिलित कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ दिखाया गया है। Sankhya दो पाँच सात तीन चार पाँच चार तीन, टी सी आर रिक्त, सी आर दो, टी एल ए पाँच, एल ए सात, टी टी एच तीन, टी एच चार, एच पाँच, टी चार, ओ तीन। Sankhya नाम डैश। Sankhya छः पाँच तीन दो सात पाँच आठ दो नौ, टी सी आर छः, सी आर पाँच, टी एल ए तीन, एल ए दो, टी टी एच सात, टी एच पाँच, एच आठ, टी दो, ओ नौ। Sankhya नाम पैंसठ करोड़ बत्तीस लाख पचहत्तर हजार आठ सौ उनतीस। आप संख्याओं को प्रसारित रूप में लिखने के लिए अन्य तालिकाओं का प्रारूप भी बना सकते हैं। अल्प विरामों यानी कॉमास का प्रयोग। आपने ध्यान दिया होगा कि यहाँ दी गई तालिकाओं में बड़ी संख्याओं के लिखने में हमने अल्प विरामों का प्रयोग किया है। बड़ी संख्याओं को पढ़ने और लिखने में अल्प विराम हमारी बड़ी सहायता करते हैं। संख्यांकन की भारतीय पद्धति यानी इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में हम इकाई, दहाई, सौ यानी सैकड़ा, हजारों का प्रयोग करते हैं तथा आगे लाखों और करोड़ों का प्रयोग करते हैं। हजारों, लाखों और करोड़ों को प्रदर्शित करने के लिए अल्प विरामों का प्रयोग किया जाता है। पहला अल्प विराम सौ के स्थान यानी दाएं से चलते हुए तीसरे अंक के बाद आता है और हजारों को प्रदर्शित करता है। दूसरा अल्प विराम अगले दो अंकों यानी दाएं से पांचवें अंक के बाद आता है। ये दस हजार के स्थान के बाद आता है और लाखों को प्रदर्शित करता है।
तीसरा अल्पविराम अन्य दो अंकों यानी दाएँ से सातवें अंक के बाद आता है। ये दस लाख के स्थान के बाद आता है और करोड़ों को प्रदर्शित करता है। उदाहरणार्थ, पाँच शून्य आठ शून्य एक पाँच नौ दो, तीन तीन दो चार शून्य सात आठ एक, सात दो सात शून्य पाँच शून्य छह दो। संख्याओं के नाम लिखते समय हम अल्प विरामों का प्रयोग नहीं करते हैं। यहाँ दी हुई संख्याओं को पढ़ने का प्रयत्न कीजिए। इसी रूप में पाँच और संख्याओं को लिखिए और फिर उन्हें पढ़िए। पृष्ठ ग्यारह। अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति। संख्यांकन की अंतर्राष्ट्रीय यानी इंटरनेशनल पद्धति में इकाई, दहाई, सौ, हज़ारों और आगे मिलियनों यानी मिलियंस का प्रयोग किया जाता है। हज़ारों और मिलियनों को प्रदर्शित करने के लिए अल्प विरामों का प्रयोग किया जाता है। अल्प विराम दाएँ से प्रत्येक तीसरे अंक के बाद आता है। पहला अल्पविराम हज़ारों को प्रदर्शित करता है और दूसरा अल्पविराम मिलियनों को प्रदर्शित करता है। उदाहरणार्थ, संख्या पाँच शून्य आठ शून्य एक पाँच नौ दो को अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में पचास मिलियन आठ सौ एक हज़ार पाँच सौ बानवे पढ़ा जाता है। भारतीय पद्धति में ये पाँच करोड़ आठ लाख एक हज़ार पाँच सौ बानवे है। कितने लाख से एक मिलियन बनता है? कितने मिलियन से एक करोड़ बनता है? तीन बड़ी संख्याओं को लीजिए, इन्हें भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों संख्यांकन पद्धतियों में व्यक्त कीजिए। इसमें आपकी रुचि हो सकती है। सौ मिलियनों से बड़ी संख्याओं को व्यक्त करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में बिलियनों अर्थात बिलियंस का प्रयोग किया जाता है। एक बिलियन बराबर एक हज़ार मिलियन। क्या आप जानते हैं भारत की जनसंख्या में इस प्रकार वृद्धि हुई है? 1921 से 1931 के अंतराल में करीब 27 मिलियन। 1931 से 1941 के अंतराल में करीब 37 मिलियन। 1941 से 1951 के अंतराल में करीब 44 मिलियन। 1951 से 1961 के अंतराल में करीब 78 मिलियन। 1991 से 2001 के अंतराल में कितनी वृद्धि हुई? इस Jankari को प्राप्त करने का प्रयत्न कीजिए। क्या आप जानते हैं कि इस समय भारत की जनसंख्या कितनी है? पता करने का प्रयत्न कीजिए।
प्रयास कीजिए। एक, इन संख्याओं को बक्सों का प्रयोग करते हुए लिखिए और फिर प्रसारित रूप में लिखिए। एक, चार सात पाँच तीन दो शून्य। दो, नौ आठ चार सात दो एक पाँच। तीन, नौ सात छः चार पाँच तीन एक शून्य। चार, तीन शून्य चार पाँच आठ शून्य नौ चार। ए, इनमें कौन सी संख्या सबसे छोटी है? बी, इनमें कौन सी संख्या सबसे बड़ी है? सी, इन संख्याओं को आरोही और अवरोही क्रमों में व्यवस्थित कीजिए। दो, यहाँ दी गई संख्याओं को देखिए। एक, पाँच दो सात आठ छः चार। दो, नौ पाँच चार तीन दो। तीन, एक आठ नौ पाँच शून्य शून्य चार नौ। चार, सात शून्य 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 दो पाँच शून्य नौ। ए, इन संख्याओं को बक्सों का प्रयोग करते हुए लिखिए और फिर अल्प विरामों का प्रयोग करते हुए लिखिए। बी, इन संख्याओं को आरोही और अवरोही क्रमों में व्यवस्थित कीजिए। तीन, ऐसी ही तीन और बड़ी संख्याएँ लेकर इस प्रक्रिया को दोहराइए। पृष्ठ बारह। क्या आप संख्यांक लिखने में मेरी सहायता कर सकते हैं? एक संख्या के संख्यांक लिखने के लिए आप पुनः बक्सों का प्रयोग कर सकते हैं। ए, बयालीस लाख सत्तर हज़ार आठ। बी, दो करोड़ नब्बे लाख पचपन हज़ार आठ सौ। सी, सात करोड़ साठ हज़ार पचपन। प्रयास कीजिए। एक, आपके पास चार, पाँच, छः, शून्य, सात और आठ के अंक हैं। इनका प्रयोग करते हुए छह अंकों की पाँच संख्याएँ बनाइए। ए, पढ़ने में सरलता के लिए अल्प विराम लगाइए। बी, इन्हें आरोही और अवरोही क्रमों में व्यवस्थित कीजिए। दो, अंकों चार, पाँच, छह, सात, आठ और नौ का प्रयोग कर आठ अंकों की कोई तीन संख्याएँ बनाइए। पढ़ने में सरलता के लिए अल्प विरामों का प्रयोग कीजिए। तीन, अंकों तीन, शून्य और चार का प्रयोग कर छह अंकों की पाँच संख्याएँ बनाइए। अल्प विरामों का भी प्रयोग कीजिए। प्रश्नावली एक दशमलव एक। एक, रिक्त स्थानों को भरिए।
ए, एक लाख बराबर डैश दस हज़ार। बी, एक मिलियन बराबर डैश सौ हज़ार। सी, एक करोड़ बराबर डैश दस लाख। डी, एक करोड़ बराबर डैश मिलियन। ई, एक मिलियन बराबर डैश लाख। दो, सही स्थानों पर अल्प विराम लगाते हुए संख्यांकों को लिखिए। ए, तिहत्तर लाख पचहत्तर हज़ार तीन सौ सात। बी, नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। सी, सात करोड़ बावन लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ दो। डी, अट्ठावन मिलियन चार सौ तेईस हज़ार दो सौ दो। ई, तेईस लाख तीस हज़ार दस। तीन, उपयुक्त स्थानों पर अल्प विराम लगाइए और Sankhya नामों को भारतीय संख्यांकन पद्धति में लिखिए। ए, आठ सात पाँच नौ पाँच सात छः दो। बी, आठ पाँच चार छः दो आठ तीन। सी, नौ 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 शून्य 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 चार छः। डी, नौ आठ चार तीन दो सात शून्य एक। चार, उपयुक्त स्थानों पर अल्प विराम लगाइए और Sankhya नामों को अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में लिखिए। ए, सात आठ नौ दो एक शून्य नौ दो। बी, सात चार पाँच दो दो आठ तीन। सी, नौ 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 आठ पाँच एक शून्य दो। डी, चार आठ शून्य चार नौ आठ तीन एक। पृष्ठ तेरह। एक दशमलव तीन। व्यावहारिक प्रयोग में बड़ी संख्याएँ। पिछली कक्षाओं में हम पढ़ चुके हैं कि लंबाई के एक मात्रक या इकाई, यूनिट के लिए Centimeter का प्रयोग किया जाता है। पेंसिल की लंबाई, अपनी पुस्तक या अभ्यास पुस्तिका की चौड़ाई इत्यादि मापने के लिए हम Centimeter का प्रयोग करते हैं। हमारे रूलर पर Centimeter के चिन्ह अंकित होते हैं, परंतु एक पेंसिल की मोटाई मापने के लिए हम पाते हैं कि Centimeter एक बड़ा मात्रक है। अतः पेंसिल की मोटाई दर्शाने के लिए हम एक छोटे मात्रक मिलीमीटर का प्रयोग करते हैं। ए, दस मिलीमीटर बराबर एक Centimeter. अपनी कक्षा के कमरे की लंबाई या स्कूल के भवन की लंबाई मापने के लिए हम पाते हैं कि Centimeter एक बहुत छोटा मात्रक है। अतः इस कार्य के लिए हम Meter का प्रयोग करते हैं।
बी, एक Meter बराबर सौ Centimeter बराबर एक हज़ार मिलीमीटर। यदि हमें दो शहरों जैसे दिल्ली मुंबई या दिल्ली कोलकाता के बीच की दूरियाँ बतानी हों तो Meter भी एक बहुत छोटा मात्रक होता है। इसके लिए हम एक बड़े मात्रक Kilometer का प्रयोग करते हैं। सी, एक Kilometer बराबर एक हज़ार Meter. कितने मिलीमीटरों से एक Kilometer बनता है? चूँकि एक Meter बराबर एक हज़ार मिलीमीटर, इसलिए एक Kilometer बराबर एक हज़ार Meter बराबर एक हज़ार गुणा एक हज़ार मिलीमीटर बराबर दस लाख मिलीमीटर। प्रयास कीजिए। एक, कितने सेंटीमीटरों से एक Kilometer बनता है? दो, भारत के पाँच बड़े शहरों के नाम लिखिए, उनकी जनसंख्या पता कीजिए। इन शहरों में से प्रत्येक युग्म शहरों के बीच की दूरी भी किलोमीटरों में पता कीजिए। हम बाज़ार में गेहूँ या चावल खरीदने जाते हैं। हम इन्हें किलोग्राम में खरीदते हैं। परंतु अदरक या मिर्च जैसी वस्तुओं की हमें अधिक मात्रा में आवश्यकता नहीं होती है। हम इन्हें Gram में खरीदते हैं। हम जानते हैं कि एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार Gram. बीमार पड़ने पर जो दवाई की गोली ली जाती है, क्या उसके भार पर कभी आपने ध्यान दिया है? ये बहुत कम होता है। ये भार मिलीग्राम में होता है। एक Gram बराबर एक हज़ार मिलीग्राम। प्रयास कीजिए। एक, कितने मिलीग्राम से एक किलोग्राम बनता है? दो, दवाई की गोलियों के एक बक्से में दो लाख गोलियाँ हैं, जिनमें प्रत्येक का भार 20 मिलीग्राम है। इस बक्से में रखी सभी गोलियों का कुल भार ग्रामों में कितना है और किलोग्रामों में कितना है? पृष्ठ चौदह। पानी वाली एक साधारण बाल्टी की धारिता यानी कैपेसिटी प्रायः कितनी होती है? ये प्रायः 20 Litre होती है। धारिता को Litre में दर्शाया जाता है, परंतु कभी-कभी हमें एक छोटे मात्रक की भी आवश्यकता पड़ती है। ये मात्रक मिलीलीटर है। बालों के तेल, सफ़ाई करने वाले द्रव या एक सॉफ्ट ड्रिंक यानी पेय की बोतलों पर जो मात्रा लिखी होती है, वो उनके अंदर भरे द्रव की मात्रा को मिलीलीटर में दर्शाती है। एक Litre बराबर एक हज़ार मिलीलीटर।
ध्यान दीजिए कि इन सभी मात्रकों में हम कुछ सर्वनिष्ठ शब्दों जैसे किलो, मिली और सेंटी को पाते हैं। आपको याद रखना चाहिए कि किलो का अर्थ है हज़ार और ये इनमें सबसे बड़ा है और मिली का अर्थ है हजारवां भाग और ये सबसे छोटा है। किलो एक हज़ार गुना दर्शाता है, जबकि मिली हजारवां भाग दर्शाता है, अर्थात एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार Gram और एक Gram बराबर एक हज़ार मिलीग्राम है। इसी प्रकार सेंटी सौवां भाग दर्शाता है, अर्थात एक Meter बराबर सौ Centimeter है। प्रयास कीजिए। एक बस ने अपनी यात्रा प्रारंभ की और 60 Kilometer प्रति घंटा की चाल से विभिन्न स्थानों पर पहुँची। इस यात्रा को यहाँ दर्शाया गया है। यहाँ हम बस की यात्रा का एक चित्र देख सकते हैं जिसमें वो ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ई, ई से एफ, एफ से जी और जी से ए बिंदु तक वापस आई है। एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक पहुँचने की दूरी साथ में लिखी हुई है। एक, ए से डी तक जाने में बस द्वारा तय की गई कुल दूरी ज्ञात कीजिए। दो, डी से जी तक जाने में बस द्वारा तय की गई कुल दूरी ज्ञात कीजिए। तीन, बस द्वारा तय की गई कुल दूरी ज्ञात कीजिए। चार, क्या आप सी से डी तक और डी से ई तक की दूरियों का अंतर ज्ञात कर सकते हैं? पाँच, बस द्वारा निम्नलिखित यात्रा में लिया समय ज्ञात कीजिए। ए, ए से बी तक, बी, सी से डी तक, सी, ई से जी तक, डी, कुल यात्रा। रमन की दुकान। वस्तुएँ, दर। सेब चालीस रुपए प्रति किलोग्राम, संतरा तीस रुपए प्रति किलोग्राम, कंघा तीन रुपए प्रति नग, दांतों का ब्रश दस रुपए प्रति नग, पेंसिल एक रुपए प्रति नग, अभ्यास पुस्तिका छह रुपए प्रति नग, साबुन की टिकिया आठ रुपए प्रति नग। पृष्ठ पंद्रह। पिछले वर्ष की बिक्री। सेब दो हज़ार चार सौ सत्तावन किलोग्राम, संतरा तीन हज़ार चार सौ किलोग्राम, कंघा बाईस हज़ार सात सौ साठ, दांतों का ब्रश पच्चीस हज़ार तीन सौ सड़सठ, पेंसिल अड़तीस हज़ार पाँच सौ तीस, अभ्यास पुस्तिका चालीस हज़ार दो, साबुन की टिकिया बीस हज़ार पाँच। ए, क्या आप रमन द्वारा पिछले वर्ष बेचे गए सेब और संतरों का कुल भार ज्ञात कर सकते हैं?
सेबों का भार बराबर डैश किलोग्राम। संतरों का भार बराबर डैश किलोग्राम। अतः कुल भार बराबर डैश किलोग्राम जमा डैश किलोग्राम बराबर डैश किलोग्राम। उत्तर, संतरों और सेबों का कुल भार बराबर डैश। बी, क्या आप रमन द्वारा सेबों को बेचने से प्राप्त कुल धनराशि ज्ञात कर सकते हैं? सी, क्या आप रमन द्वारा सेबों और संतरों को बेचने से प्राप्त कुल धनराशि ज्ञात कर सकते हैं? डी, रमन द्वारा प्रत्येक वस्तु के बेचने से प्राप्त धनराशियों को दर्शाने वाली एक सारणी बनाइए। धनराशियों की इन प्रविष्टियों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। वो कौन सी वस्तु है जिससे रमन को सबसे अधिक धनराशि प्राप्त हुई? यह धनराशि क्या है? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.